दोस्तो हाजने एक होर वीडियो रिपोर्ट लेके चैनल रितेश लखियान प्लाग दी आज दिस वीडियो रिपोर्ट विच एक बहुती वखरे ईशू दे उते गलबात करने जा रहे है हाँ पगड़ी उते लगया ओ बैन जो की वीड़े 20 साला यानि की दो दहाक के तो बाद समय तो लगा होया है फ्रांस दे बिच पग उत्यों जड़ा प्रतिबंद है बैन है और नहीं हट पाया है वैसे पग दे उत्यों कोई इस तरीके दा फ्रांस दे बिच बैन नहीं लगा लेकिन एचीज मननी गई है जड़े भी लोडिन दे दस्तावेज है जड़े ड्राइविंग लेसेंस पासपोर्ट या इस तरीके दे जड़े पच्छान पत्तर ने जदो उना संबंदी कोई फोटो ग्राफी करवानी हों दी है ता पग पाके उस फोटो नो नहीं खिचवाया जा सकता एक बहुत पुर पर्स्पेक्टिफ देविच है दुनिया पार देविच किस तरिके नाल सिखां दी दस्तार नू नू मन्नय आcido है दे फ्रोंस वरिगे एक बहुती लिप्रल मन्नय जानवाले मुलक ने भी बीते वी सालनातों के इस तरीक के नल पागुते बैन लगा रहे है थे, दूसरे पासे पारत देविजदों की, मुस्लिम महिलावा जे अपना हिजाब पांदिया ने, हिजाब दरसलो बुरका नहीं हुंदा, हिजाब एक बहुते लिमिटेड हैड़ गियर हुंदा है, सकार्फ हुं मुस्लिम समाज देविज एक परंपरा है, उस दे उत्ते पबंदी, हाई स्कूल ना ते कॉल्जाव लो लाई गई है, ते कई जिलियां देविज तना है, करनाट का दे कुछ कॉल्जाव लो फैसला ले जाना है, दिसंबर दे आखरी महिने देविज उड़ी पी या जड़ कोड़ है, जिस तहत की होर भी स्टुडेंट्स नो एक पर्टिकुलर यूनिफर्म पॉनी पहन दिया है, लेकिन कुछ महिला जड़े के स्टुडेंट सन यानि की लड़कियां सन उना वलनों हिजाब पाया जाना शुरू किता गया, क्या जान दा कि उना कॉल जान देविज पहला भी महिलामा जड़ियां ने हिजाब कदे-कदे पॉन दियां रही हैं सन, तो अपने सीनिर्स नो वेकि इना महिलामा ने भी हिजाब बाना शुरू किता थे इस चीदी मांग उठनी शुरू हुई कि हुन असी हिजाब पाके ही स्कूल, हाई स्कूल या कॉलेज दे बि लेकिन एथे जड़ी कम्यूनल पोलराइजेशन है, इस तरीके दी हुन दी नजर है क्योंकि पार्टी जन्ता पार्टी दी सरकार है, उस इलाके जिस विच ये गड़बना हुई या ने उत्थे भी बीजेपी दे ही विदायक है कि ने, सो उत्थे देखो देखी, इना मुस काफ पाने शुरू कारते, पगवेई दी गालबाद शुरू होगी, जैसरी राम दे नारे कैमपसां देविच लगण लगपे, देख दी देख दे, तकरीमन डेड़ दो हफटे दे विच हलात जेहे हो गए कि मुख मंतरी नों पूरे सुब्बे दे जड़े स्कूल कॉलेज सन उना नूँ बंद करना पया, उना नूँ ख्लोस करना पया, सो तना जादा वाच चुका सी करनाठका ते नाल दे जड़े गवांडी राज हैगे ने तामिलनाडू बर गे उना तक भी एस दी सेख जड़े सी पहुचना शुरू होया, अखीर देविच है मामला करनाठका ह हाई कोट दे विच पहुंचा सी, आज हाई कोट दा जड़ा फैसला है, अंतरिम फैसला है, इंटरिम फैसला है, छोटा कच्छा फैसला जिसनों गयने आ, उस फैसले दे मताबक किसे भी किसम दा तार्मिक जड़ा तुसी कपड़ा है, या कोई भी अजेहा सिंबल चाहे हो गले दे विच किसी सेफरन रांग दे, पगवे रांग दे, लाल रांग दे, काले रांग दे, हरे रांग दे, किसी गमचे दी शकल विच होवे, सकाफ दी शकल विच होवे, हेड़ गियर होवे, या फिर एहे हिजाब होवे, इस सारियां चीज़ा नों कैमपस तो तो नों दूर रखना पैना है हाई कोट ने नपे तो ले शब्दा दे बिच फिल हाल उस जड़ा रेस्ट्रिक्शन सी प्रतिबंद सी उस नों कंटीनू किता है 14 फरवरी यानि की तकरीबन दो तिन दिन बाद इस केस दी सुनवाई दोबारा रेजियूम होएगी 14 फरवी तो पहला है इसाब कुछ किता जाएगा क्योंकि ए पूरा दा पूरा मामला उस तार्मिक अजादी देनाल जुड़के खड़ा हो गया है जो की पारत दे समविदान ते कानून दे विच बहुती प्रॉमिनेंटली दर्ज है यानि की साड़ा समविदान जो की राइट टू रिलिजिन दन्दा है एक फंडामेंटल राइट है जो की अलग अलग जड़े आर्टिकल्स है किने कॉंसिचूशन दे आर्टिकल पच्ची तो लेके अठाई आर्टिकल पच्ची छबीस ताई अठाई जड़ा साड़ा समविदान दा है उसाननों अपने तरम या उस दियां जड़ियां रिवायता ने उसनों फ्रीली एक्सराइज करन दी अजाद दी दन्दा है उस दे बीच कोई भी अंकुष जब कोई लगा सकता है ता वो स्टेट ला सकते है इस केस दे बीच ओ इंटरप्टेशन कुछा तक फाबदी है क्योंकि जड़ा राइट तू फ्रीडम है एक एपसुलूट राइट उस तरीक के दा नहीं है बेशक एक फंडामेंटल राइट है लेकिन जे मैं तुनू आर्टिकल पच्ची दा एक सेक्शन पढ़के सनवाँ आर्टिकल पच्ची दा जेटा सेक्शन है उसनू जापा थोड़ा पढ़िये उस विच फ्रीडम ओफ कॉंशन्स यानि की अपनी अंतरात्मा दी गाले सुनन दी अजादी और फ्री प्र्फेशन प्रैक्टिस इन प्रॉपेगेशन ओफ रिलीजन ते तरम दी दुन अनन दी ते उसनू उससे विच बाता करं दी जडिड असादी है तो टो पेला जड़ा पच्ची आर्टिकल दा सेक्शन है ओ कहनता है की subject to public order, morality and health, यानि कि public order, morality, health ते मापदन्ड उते, and to the other provisions of this part, all persons are equally entitled to freedom of conscience and the right freely to profess, practice and propagate religion, यानि कि हर नागरिक जड़ा है, वो अजाद है, लेकिन subject to public order, public order दा उसे मिच नुकसान नहीं होना जाहिए दा, ये से आर्टिकल दा जड़ा दूसरा section है, वो भी यही गालबात कहना है, लेकिन उसना जड़ा part 2 है, वो थोड़ा ज़ा महत्तपूरण है, जिस तहत की part 2 दे विच explanation 1 दे विच जिकर आन्दा है, the wearing and carrying of किरपांज shall be deemed to be included in the profession of the Sikh religion, ये specifically explanation 1 of section 2 of article 25 जड़ा constitution दा है, उस दे तहत ए गालबात क्लियर है, कि सिखां दे जड़े करपान नूँ carry करन दा राइट है, ए उना दा एक proper राइट है, एक तार्मिक राइट है, ते इस नूँ तरम दा परचार या तरम नूँ practice करन दी जड़ी कवायद है, ओ ही मन्ने आ जाएगा, इस दे विच कोई अंकुष नी है, कि इस रिपोर्ट नूँ बनाया जान दा मकसर सिर्फ करनाट का दिस कटना नूँ समझना या जानना नहीं है, बलकि ओ मूलत से दाम तक मुद्दा है, जो कि अपने तरम नूँ खुल के, उस दी हर रिवायत नूँ, उस दे हर टिडिशन नूँ मन्नड दी आजादी किसी भी मुल्क दे नागरिक नूँ दंदा, एक इखलाकी पदर हुते, एक कॉंशिंस दे लेवल हुते, एक तारमिक राइट नूँ एकसरसाइस करन दी जड़ी अजादी पारत संभिदान दे विच दे फंडामेंटल राइट दे तहत मिली हुई है, उस दे उते इस तरीके दियां रिस्ट्रिक्शन के साथ तक जायज ने, आज मैं गाल सिर्फ करनाट का दी एस कटना दी नहीं करनागा, लेकिन सरकारी या जड़े पब्लिक स्कूल सान, उना दे विच शिक जड़े बच्चे सन, उना दी दस्तार पाउन उत्ते मनाही करती गे सी, इस तर्म दे एक फेथ दे एक विजिबल सिंबल जो की फ्रांस दे कानून ते उत्ते दी स्पिरिट दे मताबिक ओसनाल कंड्यूसिव नहीं सी, एस चीजनों त्यान विच राख दे हुआ है, फ्रांस ने कानून पास किता, लेकिन एस तो पहला भी 2001 दे विच एक बहुत बड़ा विवाद उस वक शुरू हुनदा है, जड़ों की एक सिख, जो की रणजीत सिंग ना तो जाने जानते सन, हर्याना दे, रेन वाले सन, जो इस तो कुछ ही साल बाद एक कानून जड़ा की फ्रांस दी सरकार ने लेंदा, जिस विच की पबली स्कूला दे वेच, किसी भी तार्मिक जड़ा सिंबल सी, उस विच महिलामा दे, नकाब सन, उनना दे हिजाब सन, या फिर उनना दे बुर्के सन, ओ भी शामल सन, ते सिख रो रहा, सिख संगता दे विच ते हर लेवल दे होते हैं, तरश्ट्री, कुमांतरी पर दर होते हैं, जिनने भी सिख, बॉडी सन, उनना ने शुरौती फेज ते कई साला तक अपनी पूरी दी पूरी लड़ाई नो जारी रख्या, 2012 दे विच ओ लड़ाई, United Nations Human Rights Committee तक चान पत्तर लई अपनी फोटों जड़ियां के चमाड़ियां पैंदियां, उनना तो पहला अपनी दस्तार नो पागन उतारना पाएगा, इस तरीके दी जड़ी वी प्राक्टिसे अपने आपनी सेकुलर अख्वाण वाले फ्रांस दे विच लिबरल होंदे नाते, या फि रिखे दियां, पबंदियां जड़ियां लाईयां गईयां सान, उनना नो युनाटिड नेशन्स दी, मनुखी अधिकारां दी जड़ी करमेटियां सान, उनना न भी खारज किता, 2012 दे विच जदो ए फैसला आंदा है युनाटिड नेशन्स दे विच उस वक उस तोबार ल नेशन दे फैसले तो बाद भी, दुनिया पार दे विच पैदा हुए प्रेशर, पारसरकार ने भी इस केस दे विच फ्रांस सरकार देना कई वर गालबात किती, फ्रांस दे दो अलग अलग राश्ट पती, इना तमाम सालां, 2012 तो लेके, 2012 तक पारता चुके ने, आखरी ज और पदर ते लामबंदी दुनिया पार दे विच वेकी गई, मैं खुद बजे बते रियां जेहीं, डिबेट्स कंडाट करदा रहा हुना, वक्ता दे विच जदो की सिखा दी इस पगड़ी उत्ते जड़ा बैन लगा सी, फ्रांस दे विच उस नू कई कसल बट्टियां त फ्रांसी सी फाज लई, उस लड़ाई, उस जंग नू जित्वाण दे विच ओ अनमुला सी, सो क्योंकि सिखा ने उस वक्त दस्तार बनके उस वर्ल्ड वार दे दौर दे विच जदो उननों हेलमट पान लई, क्या जन्दा सी, सेक्योरिटी या सेफटी दे पॉइंट इस तरह ने, क्यों मजबूर किता जा रहा है, तो इस तरीक्टे बहुत से तर्क दित्ते हैं, बहुत सी घलना मतां फ्रांसी सरकार दे ना लई लेकिन ना था फ्रांसी सरकार थे ना ही उत्थे दी सिविल सुसाइटी, मोटे तोर थे इस चीज नू समझ पाई थे, इस पचान दा इस सारीया चीज़ां फ्रांस दी सरकार देनाल उस दलीलना दी शकल देविच कारगर साबत नहीं हो पाई ते ओ जड़ा बैन है पगड़ी उत्टे लगा होया फ्रांस देविच पचान पत्रा दे उत्टे जिस तरिक के दी पचान चाही दी है दस्तार तो बगैर पचान चाही दी है ओ आज भी जारी है तो इंटरनेशनल कम्यूनिटी इवन सिखा दी जड़ी जथे बंदियां ठाक चुक्याने हार चुक्याने फ्रांस देनाल उगालबात किसी भी सीरे नहीं चड़ पाई है लेकिन आज जड़ा विवाद दखनी पारत दे राज करनाट दे वी शुरू होया है जो कि इस वक्त हाई कोड विज पहुंच चुका है ओस दे विच सानू किते न किते ओ चलक नजर आंदी है फ्रांसी सी सरकार दी ओही कारवाई फ्रांस दी गवर्मेंट दी ओही कारवाई जो कि उनने 2001 तो बात शुरू किती रणजीत सिंग दा केस पचान पत्तर दा केस दे 2004 तो बात स्कूलां पबली स्कूलां दे विच दस्तार होते जड़ा प्रतिबंद सी ठीक ओसे तरिके नल करनाटका दे विच इस साब कुछ होया है जो गाल बात करनाटका दे विच होई है ते जो गाल फ्रांस दे विच वी सालां तो हुंदी आ र है उननों किते न किते इस चीज दावी इतियान रखन दी लोड़ पएगी कि उनना दिया सरकारा यानि कि गवर्वर्मेंट आफ इंडिया दा जड़ा स्टैंड है अंतराश्ट्री या ग्लोबल लेवल उते खास करके फ्रांस दी सरकार देना ज़नों इस इश्यू नों टे हिजाब एक अजेहा कोड है जिसनों कि फॉलो ता किता जानता है लेकिन उस तरीक के नल एक कोई मर्यादा नहीं है उस तरीक के दी मर्यादा नहीं है मुसलिम समाज दे बिच जिस तरीक के दी मर्यादा एक पगड़ी तारी यानि कि अमरितारी सिख वलों अपनी पगड़ी यानि कि सरकारां रिस्ट्रिक्शन्स इंपोज कर सकते हैं इन दे इंटरस्ट अफ पबलिक ओडर एंड मॉरालिटी। जे कुछ अजेहियां, स्तिथियां, सरकारा नो जो लोड़ी इंडियां लग दियाने, जरूरी लग दियाने, तो उना सिचुएशन दे विच रिस्ट्रिक्शन दो इंपोज किता जा सकता है, सो करनाटका देवी जदो मुस्लिम जडियां विद्यार्थना है गयाने, उना वलनों हिजाब पाउन दा सिलसला, दिसंबर 2021 की देवीच अचानक शुरू कारता जानता है, तो होर जड़े नाल दे साथी हुन देने, या उना दे होर बैच मेट्स, क्लास मेट्स हुन देने, उ कॉल जां स्कूला देवीच, उना ने गल्यां देवीच अपने पगवे रंग दे जड़े, जड़े सकार्फ सन ओ पाके स्कूल जाना शुरू करता हुन चुके पूरे दे पूरे विवाज जड़े हैं किने हाई कोटा तक पहुंच चुके ने सु अदालतां दे सामने बली पैदा कर दी है, की तो डे सिस्टम दे बिच कोई अजे है, खला या तना पैदा कर दी है, जिस तो बात की लोकानी जिंदगी या फिर उस सूपे दे अमनों अमानों कोई नुकसान होबें, शैद एही अब्जर्वेशन करनाट का हाई कोट वलनों आज टिपनी दी शक पारण ना करें, चाहे हो हिंदू होबे, चाहे हो फिर मुसल्मान होबे, तो ये फैसला हजे आना बाकी है, लेकिन जदों भी अदाल, पारदी अदालता, चाहे हाई कोट होबे, सुप्रीम कोट होबे, इस दा फैसला लेंड गया, उनना दे जहन दे विच ओ, फ्रांस सरका ते नाल जड़ा केस टेक अप किता गया, बिल्ड अप किता गया, पारसरकार वलनों भी, सिख कम्यूनिटी वलनों भी, कुमंतरी पदर दे मंचा होते, फ्रांस दे सरकारां दे सामने असी उनना दी मुखालफत कर दे रहें, या फिर उनना दे लिबरल सिस्टम दे विच सि इसले दो दहाके तो उनना ने बहुती मजबूती दे नाल लिया होया है, ओ सही साबत हो जाए, तो कितने किते एक कमपैरिजन जरूर होएगा जदों भी अदालता दे विच फैसला आनदा है, बेशक हिजाब ते सिख दे दिदी दरस्तार है, ओ दे विच कमपैरिजन उस त स्तार दे उत्ते या पागडी दे उत्ते लगे, बेन दे मुतलक जड़ा अपना अर्गियोमेंट है, उसनू कदे हगे तोर पामांगे, ए विखन वाली गाल होएगी, तो इस नोट दे उत्ते ही, इस रिपोर्ट नू भी मैं विराम दनना है, इस रिपोर्ट नू बनाए ज जान दे लोड इसी वास्ते मैसूस होई सी, कि मैं दो स्तित्या नू रिलेट को रिलेट करना चांदा सी, आज करांगा मैं कुछ हद तक उस विख कामयाब हो यहाँ, थैंक यू सो मच, इस रिपोर्ट नू बेखर लई